नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सौरमंडल में जो हमारे आठ ग्रह हैं, जो आठ ग्रह हैं उनके बारे में पढ़ेंगे और जानेंगे इनके बारे में और उनको याद कैसे रखा जाए इसको भी जानेंगे। तो हम उनका डीप अध्ययन करेंगे। तो एक एक करके हम देखते हैं सभी ग्रहों को। देखिए, पहले तो मैं बता देता हूँ आपको ग्रह की परिभाषा क्या होती है। देखिए, ग्रह की परिभाषा होती है ग्रह सूर्य की परिक्रमा करते हैं। मतलब अगर कोई ग्रह है तो वह सूर्य की परिक्रमा जरूर करेगा। हर ग्रह का अपना विशेष स्थान है, मतलब उसका एक विशेष स्थान होगा, आकार होगा, संरचना होगी और परिक्रमा पथ होगा। ग्रह की सबसे बड़ी पहचान यह है कि वो ये उसका एक विशेष आकार होगा, गोलाकार होगा और उसका एक अपना पथ होगा। मतलब उस पथ पे उसका जो रास्ता है, उसका जो पथ है, उस पर कोई दूसरा पिंड नहीं होगा, उस पर ही अकेला पिंड उस पथ पे यात्रा करेगा। ये ग्रह की सबसे बड़ी परिभाषा होती है। आइए अब प्रत्येक ग्रह के बारे में जानते हैं। तो देखिए, पहला ग्रह हमारा बुध ग्रह है। ये आप आठ ग्रह जो हैं वो आपको एक बार बता देता हूँ मैं, फिर याद करने का जो तरीका है वो भी बता दूंगा। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। ठीक है, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, ये आठ जो है वो हमारे ब्रह्मांड, हमारे जो सौरमंडल है उसमें आठ ग्रह पाए जाते हैं। अब देखिए, मैं आपको इनको याद कैसे करना है वो तरीका मैं आपको बता देता हूँ कि जो हमारे सोलर सिस्टम में ग्रह हैं उनको याद कैसे रखा जाए, इसको मैं बता देता हूँ। देखिए, आपको दिन तो पता ही होंगे, सोमवार, मंगलवार, बुधवार ऐसे करके आते हैं। तो देखिए, बुध में अगर आप दो ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा? बुध, बृहस्पति, शुक्र। बुध में आप दो ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा? शुक्रवार आ जाएगा। तो आपको पता चल जाएगा। सूर्य के पहला ग्रह बुध, बुध में दो ऐड करें बृहस्पति, शुक्र, शुक्र आ गया, मतलब दूसरा ग्रह शुक्र हो गया। फिर आपका पृथ्वी आ गया, पृथ्वी पे जस्ट बाद आपका है मंगल, मंगल में आप दो ऐड करेंगे क्या आ जाएगा? बृहस्पति, मंगल, बुध, बृहस्पति। ठीक है, बृहस्पति में दो ऐड करेंगे क्या आ जाएगा? बृहस्पति, शुक्र, शनि, शनि आ जाएगा आपका। फिर आपको अरुण तो याद ही रहेगा, अरुण और वरुण। तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं। सूर्य के बाद क्या है? बुध, बुध में दो ऐड करोगे क्या आ जाएगा? शुक्र। फिर पृथ्वी, पृथ्वी के बाद क्या है? मंगल, मंगल में दो ऐड करोगे बृहस्पति आ जाएगा, बृहस्पति में दो ऐड करोगे शनि आ जाएगा। तो इस तरह से जो सोलर सिस्टम में ग्रह हैं हमारे सौरमंडल में जो ग्रह हैं उनको याद करा जा सकता है। ये लगभग भूल जाते हैं सभी लोग, लेकिन ऐसे अगर आप याद रखोगे तो आप कभी नहीं भूलोगे। बुध, बुध में दो ऐड करो शुक्र, शुक्र के बाद पृथ्वी आ जाती है, पृथ्वी के बाद जस्ट बाद क्या आता है? मंगल, मंगल में दो ऐड करोगे बृहस्पति, बृहस्पति में दो, दो ऐड कर दो शनि, फिर अरुण और वरुण। इस तरह से आपको ये याद रखना है। आगे हम देखते हैं डीपली। अब एक एक करके हम देखना चालू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं बुध को। यह सूर्य के सबसे निकट स्थित है। बुध ग्रह जो है वो सूर्य के सबसे निकट स्थित है। आकार में यह सबसे छोटा ग्रह है और इसकी सतह चट्टानी होती है। ठीक है, ये आकार में सबसे छोटा ग्रह है और इसकी सतह, सतह जो है वो चट्टानी है। बुध ग्रह का वायुमंडल लगभग ना के बराबर है, मतलब इसका जो वायुमंडल है वो नहीं के बराबर है, जिस कारण यहाँ तापमान में भारी अंतर होता है। यहाँ जो तापमान में जो है वो भारी अंतर पाया जाता है। दिन में ये बहुत गर्म और रात में अत्यधिक ठंडा होता है।
ठीक है, तो ये कुछ फैक्ट बुध के बारे में हो गए। दूसरा है शुक्र। शुक्र ये सूर्य से दूसरा ग्रह है और आकार व संरचना में पृथ्वी से मिलता जुलता है, इसलिए इसे पृथ्वी का जुड़वा भी कहा जाता है। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, पृथ्वी का जुड़वा किसे कहा जाता है? शुक्र को कहा जाता है। शुक्र का वायुमंडल बहुत घना और अत्यंत कार्बन डाइऑक्साइड से भरा है, जिससे उसका तापमान बहुत अधिक रहता है। इसे संध्या तारा या सुबह का तारा भी कहा जाता है, क्योंकि यह सुबह और शाम को चमकता है। ठीक है, ये सुबह और शाम को चमकता है और इसे संध्या तारा या सुबह का तारा भी कहा जाता है। तीसरा है अपनी पृथ्वी। ये तीसरा ग्रह है और जीवन का एकमात्र ज्ञात स्थान है। मतलब अभी तक जितने भी ग्रह हैं उनमें जीवन है या नहीं है इसका नहीं पता, लेकिन पृथ्वी पर जीवन है, ये एकमात्र ज्ञात स्थान है। इसकी सतह पर इकहत्तर परसेंट पानी भरा हुआ है और वायुमंडल में ऑक्सीजन, नाइट्रोजन आदि गैसें मौजूद हैं। पृथ्वी पर एक उपग्रह है जिसे चंद्रमा भी कहते हैं। पृथ्वी का जो उपग्रह है उसको चंद्रमा कहा जाता है। नेक्स्ट है हमारा मंगल। ठीक है, ये सूर्य से चौथा ग्रह है। मंगल जो है वो सूर्य से चौथा ग्रह है, इसे लाल ग्रह भी कहा जाता है। आपको ध्यान रखना है, मंगल ग्रह को लाल ग्रह भी कहा जाता है क्योंकि इसकी सतह पर लोहे के ऑक्साइड की अधिकता है। इसकी सतह जो है उस पर लोहे के ऑक्साइड की अधिकता है, जिसके कारण ये लाल चमकता है और इसको लाल ग्रह कहा जाता है। मंगल का वातावरण पतला है और इसमें मुख्यतः कार्बन डाइऑक्साइड है। मंगल पर आज तक पानी की खोज के प्रमाण मिले हैं, जिससे ये भविष्य में मानव निवास के लिए उपयुक्त माना जा रहा है। पांचवा है हमारा बृहस्पति ग्रह। ये सूर्यमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है और पाँच से सूर्य के पाँचवें ग्रह है, सूर्य से पांचवा ग्रह है। बृहस्पति ग्रह जो है वो सबसे बड़ा ग्रह है, आपको याद रखना है, सबसे बड़ा ग्रह है और ये सूर्य से पांचवा, पाँचवें नंबर पे है। इसका वायुमंडल हाइड्रोजन और हीलियम से बना हुआ है। इसका जो वायुमंडल है वो हाइड्रोजन और हीलियम से बना हुआ है। पृथ्वी के चारों ओर उपग्रह हैं, सॉरी बृहस्पति के चारों ओर कई उपग्रह हैं, जिसमें गैलीलियन चंद्रमा, आयो, यूरोपा, गेमिनेट और कैलिस्टो प्रमुख हैं। ये आपको प्रमुख उपग्रह जो इसके उपग्रह हैं उनको याद रख लेना है। बृहस्पति के वैसे तो बहुत सारे हैं, लेकिन आपको ये कुछ याद रखना है। गैलीलियन चंद्रमा, आयो, यूरोपा, गिनेमेट और कैलिस्टो। नेक्स्ट है हमारा शनि, सैटर्न। ये सूर्य से छठा ग्रह है, सूर्य से छठे नंबर का ग्रह है और अपने सुंदर बालियों मतलब रिंग्स, इसमें जो रिंग्स होते हैं ना, इनके जो रिंग्स होते हैं उसके लिए जाना जाता है। आपको याद भी रखना है, शनि में रिंग्स होते हैं। अगर आपने पेपर में पूछा कैसा कौन सा ग्रह इसमें रिंग्स पाए जाते हैं या वलयों पाए जाते हैं, तो शनि ग्रह है। इसका वायुमंडल भी मुख्यतः हाइड्रोजन और हीलियम से बना हुआ है। शनि के भी कई उपग्रह हैं, जिसमें टाइटन सबसे बड़ा ग्रह है, सॉरी उपग्रह है। आपको याद रखना है, टाइटन इसका सबसे बड़ा उपग्रह है। नेक्स्ट है हमारा अरुण, यूरेनस। ये सूर्य से सातवां ग्रह है और इसमें हाइड्रोजन, हीलियम और मीथेन की अधिकता है। हाइड्रोजन, हीलियम और मीथेन की अधिकता है, इससे इसका रंग हल्का नीला दिखाई देता है।
अरुण की घूर्णन गति 90 डिग्री झुकी हुई है, मतलब अरुण जो है वो 90 डिग्री झुका हुआ है, जिसके कारण ये अपने अक्ष पर लगभग लेटा हुआ प्रतीत होता है। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा वरुण, आठवें नंबर का ग्रह। ये सूर्य से आठवां और अंतिम ग्रह है। इसका वायुमंडल मुख्यतः हाइड्रोजन, हीलियम, मीथेन से बना है। इससे इसका रंग गहरा नीला दिखाई देता है। ये एक गैसीय ग्रह है और इसका तापमान बहुत ठंडा है। ठीक है, ये वरुण के बारे में हो गया। तो सूर्यमंडल में इन आठों ग्रहों के अलावा बौने ग्रह भी हैं, जैसे प्लूटो, प्लूटो को बहने बौने ग्रह के श्रेणी में डाल दिया गया है। अन्य खगोलीय पिंड जैसे क्षुद्र ग्रह और धूमकेतु भी शामिल हैं। तो ये हमारे कुछ ग्रह रहे। हमने वायुमंडल के जो हमारे सौरमंडल में जितने आठ ग्रह हैं उनका हमने अध्ययन करा और उनके बारे में डीपली जाना। तो उनको याद कैसे रखना है इसको भी जाना। अगर ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट आप जानना चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूलें। Thank you.